नौ साल बेमिसाल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल के नौ साल पूरे होने के उपलक्ष्य में देश भर में बीजेपी द्वारा महाअभियान चलाया जा रहा है और साथ ही लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही है कि इन नौ सालों में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा जो काम किए गए हैं उसके लिए बाकायदे एक बुक बनाई गई है और उस बुक का लोगों तक वितरण किया जा रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं Mumbai बीजेपी के सचिव संजय पांडे जी, उनसे जानते हैं। सर, आज जो है यहाँ पर आपने नौ साल का, नौ साल बेमिसाल का जो नारा है उसको चरितार्थ करते हुए इस अभियान के तहत आज जो है सीडब्ल्यूसी के जो है संस्थापक और एकता मंच के अध्यक्ष अजय कौल से मुलाकात की और उनको एक बुक दिया है। क्या कुछ है इस बुक में?
हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जिन्होंने एक नारा दिया पूरे विश्व को कि वसुधैव कुटुंबकम, और 2014 के बाद जो हिंदुस्तान में एक क्रांति आई मोदी जी के नेतृत्व के स्वरूप में, और गत नौ वर्षों में जो भारत ने प्रगति की है हर क्षेत्र में, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर के स्टेट में हो या निवेश के स्टेट में हो, हर क्षेत्र में देश ने एक प्रगति की और विश्व के अंदर आज जो भारत का डंका बोल रहा है वो सिर्फ और सिर्फ माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व के कारण ही बोल रहा है। और भारतीय जनता पार्टी ने निर्णय लिया है कि नौ साल बेमिसाल के तहत समाज के ऐसे घटक और ऐसे लोगों तक पहुंचा जाए जिनकी समाज में एक आवाज़ है, जिनकी समाज में एक साख है, जो नॉन पॉलिटिकल हों, उन तक ये पहुंचाया जाए कि नौ साल में भारतीय जनता पार्टी ने और इस देश ने मोदी जी के नेतृत्व में देश को किस स्तर तक लेकर आया है। और इसी उपलक्ष्य में आज हम माननीय अजय कौल सर जी के पास आए हैं और अजय कौल सर जी क्या है ये मुझे बताने की कोई आवश्यकता नहीं है।
जिस तरह से इस बुक की बात की जाए तो बुक के पहले योजनाओं का क्या, इस बुक में सारी योजनाएं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा लाई गई हैं, क्या उस योजनाओं का इसमें विवरण दिया गया है?
इस पुस्तक में नौ साल में जितनी योजनाएं मोदी जी के नेतृत्व में इस देश में जनहित में लागू की गई हैं, वो सभी योजनाओं का विवरण इसमें है। चाहे वो बैंक के अकाउंट ओपनिंग से लेकर के आखिरी तक जो जो विकास काम हुए, बंदरगाह बने, जो पॉलिसी मैटर्स हैं, जो सालों साल से दो दो सौ साल, डेढ़ डेढ़ सौ साल पुराने कायदे नियम जो हटाए गए, उन सब का विवरण इसके अंदर में है। इस पुस्तक को देखने से एक नौ साल का पूरा चरितार्थ अपने आँख के सामने आ जाता है।
जिस तरह से नौ साल बेमिसाल की प्रसिद्धि और ये प्रचार जो है बीजेपी कर रही, दूसरी तरफ विपक्ष जो है लगातार एकजुट होने की कोशिश की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि 2024 में मोदी मुक्त भारत होगा।
देखिए, फ़र्क इतना है कि मोदी जी ने कहा है सबका साथ, सबका विश्वास और सबका प्रयास। वसुधैव कुटुंबकम का नारा देने वाले माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं और जितनी विरोधी पक्ष पार्टियां हैं उनका नारा है कि अपने घर को बचाओ। ये देश बचाने के लिए नहीं निकले हैं, इनको अपने घरों की चिंता है। हर पार्टी जो है किसी न किसी एक परिवार द्वारा संचालित की जाने वाली पार्टियाँ हैं। वो अपने घर को बचाना चाहती हैं, देश को नहीं बचाना चाहती।
एक सवाल थोड़ा हट के, जिस तरह से इस समय Mumbai की बात करें तो Mumbai में कोविड सेंटर घोटाले की जांच बड़ी ही तेजी से शुरू है, एसआईटी, ईडी, लेकिन जिस तरह से उद्धव ठाकरे जी ने बयान दिया है कि अगर बीएमसी की जांच हो रही है तो पीएम केयर फंड्स की भी जांच होनी चाहिए और साथ ही पुणे, नागपुर, इन तमाम महानगर पालिकाओं की भी जांच होनी चाहिए।
देखिए, ऐसा है, अभी मैंने कहा कि परिवार बचाओ, ऐसे व्यक्ति जिन्होंने हिंदुत्व को तिलांजलि दे दी, हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जी के विचारधाराओं को तिलांजलि दी, कांग्रेस के साथ जाकर के बैठ गए और कोविड के कोविड की उस महामारी के समय जब भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से लेकर के बूथ तक का कार्यकर्ता फील्ड पे उतर करके अपने तन मन धन से लगा हुआ था, उस समय में मृतदेहों का भी व्यापार करने वाले उद्धव ठाकरे को ये बोलने का कोई अधिकार नहीं है। और मोदी जी के पीएम केयर फंड की जांच करने की जो बात कर रहे हैं, अरे एक त्यागी व्यक्ति है, निष्कलंक, उसकी इंक्वायरी आप क्या करोगे? कुछ हो तब तो इंक्वायरी करोगे। सिर्फ बोलने के लिए बोल दिया कि हम तो फंस रहे हैं, हमने चोरी की है, हमने मौत के सौदागर, ये तो मौत के सौदागर हैं, मृतदेहों का व्यापार करने वाले लोग, इनकी बातों का कोई तथ्य नहीं।
बातों का तथ्य नहीं। अजय सर, जिस तरह से आज आपके हाथ में मोदी जी के 9 साल पूरे होने का लेखा जोखा यानी इस बुक में दिया गया है, क्या कहेंगे?
जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर उनकी जो नीति है, जो उन्होंने योजनाएँ बनाई हैं, मेरे को सिर्फ यही यकीन है कि इसका लाभ जो भी ज़रूरतमंद, जो under privilege class of the society है, मैक्सिमम उसका फ़ायदा और बेनिफिट लें।
इस बुक को लेकर किस तरह से जो है एकता मंच और अजय कौल की अगर बात करें तो किस तरह से, क्योंकि हमने देखा कि लगातार अजय कौल एक ऐसा नाम है जिसको किसी के पहचान की ज़रूरत नहीं होती है, ना तो किसी को बताने की ज़रूरत होती है, बच्चा बच्चा बूढ़ा बूढ़ा हर कोई जानता है। ऐसे में एक बार फिर से 9 साल के जो है लेखा जोखा आपके हाथ में है, आपकी योजनाएँ और इस योजनाओं में कितना अंतर देखते हैं?
देखिए, जो अच्छे कार्य लोगों के हित में होते हैं उसके साथ हम हमेशा जुड़े हुए हैं। जहाँ जहाँ लोगों की समस्याएं, जो भी अंडर प्रिविलेज क्लास को इसका बेनिफिट होगा, क्योंकि हम खास करके under privilege class of the society है, जहाँ एकता की बात है, हमने हमेशा वहाँ पे कार्य करने की कोशिश की और मुझे यकीन है कि हर तबके को इसका फ़ायदा होना चाहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री ये सबके प्रधानमंत्री हैं।
बिल्कुल, प्रधानमंत्री सबके प्रधानमंत्री हैं और जहां-जहां एकता की बात होगी, जहां-जहां देश के हित की बात होगी, वहां अजय कौल और प्रधानमंत्री मोदी जी की नीति कोई भी हो, हर कोई उसका समर्थन कर रहा है। और जिस तरह से 9 साल बेमिसाल का नारा के साथ बीजेपी लगातार कार्य कर रही है और लोगों तक पहुंचने की कोशिश कर रही है, उसी का एक चरितार्थ रूप यहाँ आज देखने को मिला। कैमरामैन एफ एस पटेल के साथ Pradeep Sharma, in 24 news, Mumbai.